नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस YouTube चैनल Online Study में। तो आज Daily Current Affairs में आज 6 अप्रैल से संबंधित देश, दुनिया, खेलकूद, अंतर्राष्ट्रीय घटना से संबंधित 10 नए महत्वपूर्ण Current Affairs का आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि जब भी हम नए वीडियो लाएँ तो इसकी जानकारी आपको जो है तुरंत प्राप्त हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्रश्न। तो आज का पहला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर एक है, हाल ही में अमेरिका के किस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने किस देश के गृह युद्ध से अमेरिका को अलग करने के पक्ष में मतदान किया है? तो आपका ऑप्शन नंबर ए इराक है, ऑप्शन बी पेरू है, ऑप्शन सी सीरिया है, ऑप्शन डी अमन है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा अमन, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। तो अमेरिका ने है जो हाल ही में अभी अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने अमन के गृह युद्ध से अमेरिका को अलग करने के पक्ष में मतदान किया, जिसमें अमेरिका को अमन युद्ध, अमन जो है गृह युद्ध से बाहर निकालने के लिए पक्ष में दो सौ सैंतालीस वोट पड़े, जबकि इसके विरोध में जो था जो 175 वोट पड़ा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर दो है, एशियाई विकास बैंक एडीबी ने व्यापक आर्थिक चुनौतियों को हवाला देते हुए पाकिस्तान की वृद्धि दर वित्त वर्ष 2018 में 5.2 प्रतिशत से गिरकर 2019 में कितना परसेंट होने का अनुमान है? तो आपका ऑप्शन ए 3.9, ऑप्शन बी 4.9, ऑप्शन सी 4.5 और ऑप्शन डी 5.1। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक 3.9। तो एशियाई विकास बैंक जो है वो व्यापक आर्थिक चुनौतियों को हवाला देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की वृद्धि दर जो है वित्त वर्ष 2018 में 5.2 से प्रतिशत से गिरकर 2019 में 3.9 प्रतिशत पर आ जाने का अनुमान है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर तीन है, वैज्ञानिकों ने हाल ही में स्टीफन हॉकिंस के किस सिद्धांत को मानने से इनकार किया है? तो आपका option A dark dark matter, option B baby universe, option C earth rotation और ऑप्शन डी हाइड्रोलिक हाइड्रोलिक कोलाइजन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number A dark matter. तो वैज्ञानिकों ने जो है हाल ही में स्टीफन हॉकिंग के डार्क मैटर के स्रोत को बनाने वाला उनके सिद्धांत को जो है नकार दिया है और उनको मानने से वो लोग इनकार कर रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार है, तो हाल ही में बीसी बीसीआई और किस आईटीआई ने मानकीकरण तथा अनुरूपता मूल्यांकन के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया है?
तो आपका ऑप्शन नंबर ए इसमें हम आईटीआई मद्रास है, option B I T IIT Delhi है, ऑप्शन सी आईआईटी कानपुर है और ऑप्शन डी आईआईटी जबलपुर है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number B I IIT Delhi. तो बीआईएस और जो है आईआईटी दिल्ली मान्यकरण परीक्षण तथा अनुरूपता मूल्यांकन के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना करेंगे और इस केंद्र की स्थापना जो है आईआईटी दिल्ली के कैंपस में किया जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ हम लोग चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने भारत की किस दवा कंपनी को जापान की दवा कंपनी दाइची सेक्यो के बनाया 400 करोड़ रुपया देने के लिए चेताया है? तो इसका ऑप्शन एक है Cipla, option B Mankind, option C Ranbaxy और ऑप्शन डी डाबर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन सी रैनबैक्सी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि रैनबैक्सी के पूर्व प्रमोटर मलविंदर और शिविंदर सिंह ने जापान की दवा कंपनी दाइची सेक्यो के 4000 करोड़ रुपये की बकाया राशि न चुकाई तो उनको जो है जेल जाना पड़ेगा, इसलिए उनको चेतावनी मिल गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग क्वेश्चन नंबर छः की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर छः है, फीफा द्वारा 4 अप्रैल 2019 को जारी विश्व रैंकिंग में किस देश का 101वां स्थान आया है? तो इसका ऑप्शन एक आपके सामने नेपाल है, ऑप्शन बी चीन है, ऑप्शन सी रूस है और ऑप्शन डी भारत है। तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी भारत। तो फीफा द्वारा जो है 4 अप्रैल 2019 को जारी विश्व रैंकिंग में भारत को 101वां स्थान प्राप्त हुआ है और भारतीय टीम के लिए कुल अंक 1219 है और वह एशियाई देशों में 18वें स्थान पे है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग क्वेश्चन नंबर सात की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात है कि भारतीय सेना ने हाल ही में दूसरा द्वितीय विश्व युद्ध में इस्तेमाल किए गए अमेरिकी वायुसेना के एक विमान का मलबा खोज किया है जो कि किस राज्य में है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका option number A Arunachal Pradesh. तो भारतीय सेना के जो है 12 सदस्यीय गश्ती दल ने पुलिस के साथ मिलकर 30 मार्च 2019 को अरुणाचल प्रदेश के रोइंग जिले से अमेरिकी वायुयान के एक मलबा का जो है विमान का मलबा खोज निकाला है जो द्वितीय विश्व युद्ध के समय के था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ हम लोग चलते हैं। तो क्वेश्चन आठ है, किस देश की सरकार ने उत्तर पूर्वी तट के पांच शहरों और काउंटी में बड़े पैमाने पर लगी आग को 5 अप्रैल 2019 को राष्ट्रीय आपदा की स्थिति घोषित की है? तो आपका ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी दक्षिणी कोरिया, ऑप्शन सी भारत और ऑप्शन डी नेपाल। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी दक्षिणी कोरिया। तो दक्षिणी कोरिया के सरकार ने उत्तर पूर्वी तट पर पांच शहरों और काउंटी में बड़े पैमाने पर लगी आग को 5 अप्रैल 2019 को राष्ट्रीय आपदा की घोषित जो है कर दिया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ चलते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर नौ है, जम्मू कश्मीर के पुलवामा हमले के बाद प्रशासन ने बारामूला से उधमपुर तक के राष्ट्रीय राजमार्ग पर 31 मई तक प्रत्येक हफ्ते में नागरिक यातायात को कितने दिन बंद करने का फैसला लिया है? तो आपका ऑप्शन है आपके सामने चार ऑप्शन, ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी दो और ऑप्शन डी पाँच। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन सी दो। तो जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सीआरपीएफ के जो अभी एक काफिला पे हाल ही में जवाहर सुरंग के पास कार विस्फोट को देखते हुए प्रशासन ने बड़ा फैसला किया है और प्रशासन ने बारामूला से उधमपुर तक के राष्ट्रीय राजमार्ग पर 31 मई तक हर हफ्ते रविवार और बुधवार को नागरिक यातायात को बंद करने की घोषणा किया है। इसके बाद आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। तो क्वेश्चन नंबर दस है कि भारत ने किस देश के साथ लिथियम के विकास एवं औद्योगिक उपयोग हेतु एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो आपका ऑप्शन है option number A Bolivia, option B चीन, ऑप्शन सी रूस और ऑप्शन डी इराक। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बोलीविया। तो भारत और बोलीविया ने लिथियम के विकास और उपयोग औद्योगिक उपयोग के लिए एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है, जो बिजली के वाहनों तथा सेलफोन को बिजली देने के लिए उपयोग किया जाता है उससे। तो आज के लिए इतना ही, मिल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।